नमस्कार बच्चों। बच्चों, अभी तक हमने संस्कृत में सबसे पहले कुछ याद रखने वाली बातों को किया, जिससे कि हमें पढ़ने और लिखने में संस्कृत आसानी आ सके। जब हमने उन बातों को समझ लिया, उसके बाद हमने पहला जो हमने क्या सीखा, परिचय, अपना परिचय देना। तो जिस आपने देखा कि आपने परिचय को लिखते समय और पढ़ते समय बहुत अच्छे से कार्य किया। इसके बाद अब जो है संस्कृत में बहुत सारे शब्द शिष्टाचार के आते हैं कि हम हर रोज़ इस्तेमाल करते हैं शब्दों को, हिंदी में करते हैं, इंग्लिश में करते हैं, लेकिन हमें उसका संस्कृत अनुवाद नहीं आता। संस्कृत में हम उन शब्दों को क्या बोले उसका हमें अनुभव नहीं है। तो आज हम सबसे पहले शिष्टाचार शिष्टाचार में उन शब्दों को पढ़ेंगे, समझेंगे जो कि संस्कृत में प्रतिदिन प्रयोग में लाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो हमारी संस्कृत भाषा है, मैंने पहले भी आपको बताया था कि संस्कृत भाषा हिंदी और इंग्लिश से मिलती जुलती है। बहुत सारी चीज़ें इनकी आपस में मिलती जुलती हैं। दूसरी बात है व्याकरण भी इनकी मिलती है और साथ साथ जो है हमारे बोलने के ढंग भी जो है काफ़ी एक जैसे हैं। तो चलिए आज हम पढ़ते हैं शिष्टाचारः। शिष्टाचारः पढ़ेंगे, इसमें संस्कृत को हिंदी अनुवाद, हिंदी के साथ साथ हम इसका इंग्लिश में भी जानेंगे कि क्या बोलते हैं इस शब्दों को। सबसे पहले आता है संस्कृत के शब्द सुप्रभातम। सुप्रभातम, प्रातः का नमस्कार। इंग्लिश में बोलते हैं हम गुड मॉर्निंग। आपने देखा होगा अक्सर हमारे मुंह से निकलता है good morning ma'am, good morning. तो क्या है संस्कृत में हम उसको क्या बोलेंगे? सुप्रभातम। सुमध्यान्हम, दोपहर का नमस्कार। आपने इंग्लिश में बोलते हैं गुड आफ्टरनून, क्योंकि हमारी अधिकतर हम जो है बच्चे क्या बड़े क्या बूढ़े क्या सब जो है इंग्लिश का शब्दों को अधिक बोलते हैं। ऐसे तो नहीं बोलेंगे हम दोपहर का नमस्कार, तो हम बोल देते हैं गुड आफ्टरनून। लेकिन संस्कृत में हमें उस बोलेंगे सुमध्यान्हम। क्या बोलेंगे? सुमध्यान्हम।
नेक्स्ट है शुभ सायं। शुभ सायं, शाम का नमस्कार। हम इंग्लिश में बोलते हैं गुड इवनिंग, बड़े आसानी से बोल देते हैं गुड इवनिंग मैम। तो गुड इवनिंग को हम क्या बोलेंगे? शुभ सायं, शुभ सायं। नेक्स्ट है शुभ रात्रि। रात के रात की नमस्कार जो है हम कैसे करते हैं? गुड नाइट बोल देते हैं ना इंग्लिश में, गुड नाइट। गुड नाइट नहीं, हम संस्कृत में क्या बोलेंगे उसको? शुभ रात्रि। नेक्स्ट आता है धन्यवाद। धन्यवाद, जब हम किसी से कोई चीज़ लेते हैं, देते हैं या कोई हमारा काम कर देता है तो हम उसको धन्यवाद करते हैं। तो संस्कृत में हम क्या बोलेंगे? धन्यवाद। हिंदी में भी हम धन्यवाद बोलते हैं, लेकिन इंग्लिश में बोलते हैं हम thank you. अक्सर हम ऐसे इंग्लिश शब्दों का प्रयोग कर देते हैं, लेकिन अब से आपने संस्कृत में ही उत्तर देना है, संस्कृत में ही बोलना है। Thank you नहीं बोलेंगे आप, क्या बोलेंगे? धन्यवाद। स्वागतम, संस्कृत शब्द क्या है? स्वागतम, स्वागत है, हिंदी का शब्द है। इंग्लिश में बोलते हैं welcome. तो welcome को हम संस्कृत में क्या बोलेंगे? स्वागतम। क्या बोलेंगे? स्वागतम। कृपया, ये संस्कृत में भी आपका कृपया बोलेंगे, कृपया आप मुझे ये वस्तु पकड़ा दीजिए। हिंदी में भी कृपया बोलेंगे, लेकिन इंग्लिश में क्या बोलते हैं? प्लीज़, प्लीज़ हमें ये वस्तु पकड़ा दीजिए। कोई भी आप कहते हैं प्लीज़ मुझे पेन पकड़ा दो, प्लीज़ मुझे पुस्तक पकड़ा दो, तो हम यहाँ पर कृपा, कृपया, ठीक है, क्या बोलेंगे? कृपया। नेक्स्ट आता है समीचीनम। समीचीनम, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। इंग्लिश में बोलते हैं वेरी गुड। इंग्लिश में हम बोलेंगे वेरी गुड। वेरी गुड को संस्कृत में क्या बोलेंगे? समीचीनम, समीचीनम। नेक्स्ट आता है अस्तु, तथा अस्तु बोल देते हैं ना, तथा अस्तु। इसका अर्थ हिंदी में क्या है? ठीक है। इंग्लिश में बोलते हैं हम इसको ऑल राइट। क्या बोलते हैं? All right. All right को संस्कृत में क्या बोलेंगे? अस्तु। क्या बोलेंगे? अस्तु। क्षम्यताम, क्षम्यताम क्षमा करें। इंग्लिश में बोलते हैं एक्सक्यूज मी। एक्सक्यूज मी को संस्कृत में क्या बोलेंगे? क्षम्यताम, क्षम्यताम। नेक्स्ट है पुनः मिलामः। पुनः मिलामः, फिर मिलते हैं। हिंदी में बोलते हैं फिर मिलते हैं, तो हम संस्कृत के में क्या बोलेंगे? पुनः मिलामः। और इंग्लिश में क्या बोलते हैं? See you again, see you again, पुनः मिलामः। तो इस प्रकार देखिए आपने बहुत सारे शब्दों को जाना।
इंग्लिश में आते हैं आपको, हर रोज़ आप इंग्लिश में ही प्रयोग करते हैं अधिकतर, या हिंदी में आप जानते हैं, हिंदी में प्रयोग करते हैं, लेकिन संस्कृत भाषा आपके लिए नहीं है। इस नई भाषा में हम शिष्टाचार के नाते इन शब्दों को भी जानेंगे। अधिक से अधिक हम इन शब्दों का प्रयोग करेंगे, तभी हम जो है अपनी संस्कृत भाषा से प्रेम कर सकेंगे और इसको जान सकेंगे, पहचान सकेंगे, सीख सकेंगे। तो आइए अब नेक्स्ट जो है हम जो है संस्कृत पढ़ने से पहले हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि हमें क्या-क्या चीज़ चाहिए। कहते हैं ना कि को, कोई चीज़ अगर हम शुरू करते हैं, अच्छा काम शुरू करते हैं, तो सबसे पहले हम किसको याद करते हैं? प्रभु को याद करते हैं। तो आज हम जब संस्कृत को पढ़ने जा रहे हैं, इस विषय को, नए विषय को पढ़ने जा रहे हैं, तो हम सबसे पहले प्रभु को याद करेंगे, प्रभु से प्रार्थना करेंगे और प्रभु से हम मांगते भी हैं कि हमें ये ये चीज़ें दो। तो हम इस कविता के ज़रिए हम संस्कृत के शब्दों को समझेंगे भी और ईश्वर से प्रार्थना भी करेंगे। तो मेरे साथ जो है आपने ध्यान देना है। कठिन शब्दों को मैं बताते हुए जा रही हूँ, क्योंकि ये जो प्रार्थना है ये सिर्फ पढ़ने के लिए है, है ना। तो और समझना है आपने, शब्दों को समझना भी है, प्रार्थना को समझना है और साथ में ये सिर्फ पढ़ने के लिए। तो पर आइए हम पढ़ते हैं इसे। हे प्रभु, मह्यम, मह्यम का अर्थ है मुझे, सद्बुद्धिम अच्छी बुद्धि, यच दो, मह्यम सद्बुद्धिम यच मुझे अच्छी बुद्धि दो। सत्य कार्यानि, सत्य कार्यानि अच्छे काम, करिष्यामि करूंगी या करूंगा। सत्य कार्याणि अच्छे काम करिष्यामि करूंगा या करूंगी। मह्यम मुझे, शरीर बलम शरीर में ताकत, प्रयच्छ प्रदान करो। मह्यम शरीर बलम प्रयच्छ मुझे शरीर का बल प्रदान करो। अनेशाम जिससे मैं, रक्षाम रक्षा, करिष्यामि करूँगा या करूँगी। अनेशाम रक्षाम करिष्यामि जिससे मैं रक्षा करूँगी या करूँगा। मह्यम मुझे, मधुर वाणी मीठी वाणी, प्रयच्छ प्रदान करो। मह्यम मधुर वाणीम प्रयच्छ मुझे मीठी वाणी प्रदान करो।
सदैव हमेशा, मधुरम मीठा, वदिष्यामि बोलूँगा या बोलूँगी। सदैव मधुरम वदिष्यामि, हमेशा मधुर बोलूँगा, बोलूँगी। मह्यम श्रवण, मह्यम मुझे, श्रवण शक्ति सुनने की शक्ति सॉरी प्रयच्छ प्रदान करो। मह्यम शक, श्रवण शक्तिम प्रयच्छ, मुझे सुनने की शक्ति प्रदान करो। हितवचनानाम, हित वचन ही श्रवण श्रवणम सुनूँगा, करिष्यामि सुना करूँगा। तो यहाँ पर फिर से देखिए, हित वचनानाम श्रवणम करिष्यामि, हित वचन ही सुना करूँगा। तो इस प्रकार से हमने ईश्वर से प्रार्थना की कि हे ईश्वर मुझे क्या दो, सबसे पहले हमें कि सद्बुद्धि दो जिससे मैं अच्छे काम करूँ। फिर कहा कि हमें हे ईश्वर मुझे शरीर में ताकत दो, बल दो जिससे मैं कि दूसरों की रक्षा कर सकूँगा। फिर ईश्वर से थर्ड पैराग्राफ में कहा है कि मुझे अच्छी वाणी दो, अच्छी वाणी प्रदान करो जिससे कि मैं हमेशा अच्छा बोलूँगा, मधुर बोलूँगा। नेक्स्ट लास्ट वाले पैराग्राफ में कहा है कि मुझे हे ईश्वर सुनने की शक्ति प्रदान करो, और वो शक्ति से मैं क्या करूँगा कि मैं हित वचन ही केवल सुन सकूँ, जिससे कि दूसरों की भलाई करने वाले वचन ही मैं सुन सकूँ। इस प्रकार से यहाँ पर एक बच्चे ने ईश्वर से प्रार्थना की है कि मुझे सद्बुद्धि दो, शरीर में बल दो, मधुरवाणी दो और सुनने की शक्ति प्रदान करो। तो यहाँ पर आपने देखा कि बहुत सारे शब्द संस्कृत के जिनके मैंने आपको साथ साथ अर्थ भी बताए, तो उन शब्दों को आपने ध्यान देना है। और नीचे भी दिखाए गए हैं शब्दार्थ में, मह्यम मुझे, मह्यम मुझे, यहाँ पर शब्दों के अर्थ हिंदी में भी दिए हुए हैं, इंग्लिश में भी दिए हुए हैं कि बच्चे को समझाने के लिए, कि ताकि आपको समझ में अच्छे से आ जाए। यच दो, करिष्यामि करूँगा या करूँगी, लड़की और लड़के के लिए दोनों के लिए आया हुआ है, एक चीज़ लगेगी आप, लड़की हैं तो करूँगी और लड़का है तो करूँगा।
वदिष्यामि बोलूँगा या बोलूँगी। यहाँ पर भी लड़का और लड़की का वचन के अनुसार आपने अर्थ को समझना है। इन अगर लड़की है या लड़का है तो दोनों के लिए ये वदिष्यामि ही लगेगा, ठीक है। तो आपने इस चीज़ का ध्यान देना है। तो आपने इस प्रार्थना में बहुत सारी जो है ईश्वर से प्रार्थना की कि मुझे ये ये चीज़ें प्रदान करो। तो इसके बाद अब जो है हम कल नया पाठ पढ़ेंगे, शुरू शुभारंभ करेंगे हम नए संस्कृत के नए पाठ से। तो पहले सबसे पहले हमने ईश्वर से इन चीज़ों को मांगा ताकि हम जो है अच्छे से संस्कृत विषय को पढ़ सके। तो आज यहीं पर आपका विश्राम लेना चाहती हूँ मैं आपसे। धन्यवाद।